दोस्तों, यदि आप लोग फुल स्क्रीन पर स्टेटस बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूँ स्टेटस बना, shayari से स्टेटस मतलब बना सकते हैं, shayari लिख करके, और उस पर सॉन्ग भी ऐड कर सकते हैं। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम चलते हैं अपनी वीडियो की ओर और, आपको shayari का स्टेटस पूरा सॉन्ग के साथ में बनाकर दिखाऊंगा। आप लोग उस वीडियो को देखिए और आप लोग भी बनाइए स्टेटस, अच्छे अच्छे स्टेटस जो कि आप व्हाट्सअप में, इंस्टाग्राम में, फेसबुक में कहीं पर भी, कहीं पर भी स्टेटस लगा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलते हैं अपनी सीधा वीडियो पर, और वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। फुल स्क्रीन पर shayari status बनाने के लिए अपनी फ़ोटो से आपको अपने काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। यदि आपके पास में काइनमास्टर एप्लीकेशन नहीं है तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन पर जा कर के लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं, और वो, वो भी बिना वाटर मार्क वाला। ठीक है, तो अब आपको फुल स्क्रीन पर बनाने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा बीच वाले ऑप्शन पर। ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में कोई एक फ़ोटो चूज़ कर लेंगे। ठीक है, चूज़ करने के लिए अब, अब एक फ़ोटो हम चूज़ करेंगे। फ़ोटो कैसे लेंगे, यहाँ पर से मैं एक फ़ोटो अपनी ले लूँगा। फ़ोटो अपनी हो तो अपनी ले लीजिए, कोई भी जिस फ़ोटो से आप बनाना चाहते हैं तो आप फ़ोटो ले लीजिए। ठीक है, फ़ोटो लेने के बाद में आपको यहाँ पर क्लिक करके कर देना है। उसके बाद में आपको एक ग्रीन स्क्रीन का shayari जिस पर लिखा होगा वो आपको डाउनलोड कर लेना है गूगल से। ठीक है, आप गूगल से डाउनलोड कर लीजिए, नहीं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब हम आप इस पर क्लिक करके, इस पर क्लिक करके आप ऐसा येलो कलर का निशान बन जाएगा, उसको थोड़ा खींच के आप जितने मिनट का जितने सेकंड का करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मैं कर लूँगा पंद्रह सेकेंड का। अब उसके बाद में इसको खींच के एक साइड कर देंगे और उसके बाद में आपको ग्रीन स्क्रीन का जो shayari मैंने लिखा था तो वो मैं ले लूँगा। ठीक है, इमेज पर क्लिक करके अपनी वो shayari जो मैंने लिखी थी ग्रीन स्क्रीन पर वो मैं ले लूँगा और लेने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर सेलेक्ट कर दूँगा। आपको याद रखना है सिर्फ ग्रीन स्क्रीन या येलो वो ब्लू स्क्रीन ही होना चाहिए। अब इतना कर सेट करने के बाद में आपको कर देना है इसको, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। ठीक है, आपने जो ग्रीन स्क्रीन सेलेक्ट किया था और उसको ऊपर वाले फ़ोटो के बराबर पर सेलेक्ट कर देना है खींच के। उसके बाद में आपको यहाँ पर क्लिक करके फिर से बैक जाना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब उसके बाद में आपको यहाँ पर ग्रीन स्क्रीन पर क्लिक कर देना है, या तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए।
क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर साइड पर आना है और थोड़ा नीचे आना है, ठीक है। जहाँ पर लिखा होगा क्रोमा की पर क्लिक करना है, ठीक है। क्रोमा की के ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे और उसके बाद में क्रोमा की एनेबल कर देंगे। एनेबल करने के बाद में आप देखेंगे कि आपका ग्रीन स्क्रीन हट गया है और सिर्फ shayari बची हुई है आपकी। फिर यहाँ पर क्लिक कर देंगे ऊपर साइड में। क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक कर दीजिए shayari पर और इसको थोड़ा बड़ा कर लीजिए साइज, जितना आप सेलेक्ट करना चाहते हैं। अब उसके बाद में आपको इस पर म्यूज़िक लगाना है। म्यूज़िक लगाने के लिए ऑडियो के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। ऑडियो के ऑप्शन पर क्लिक करते हुए करते ही आपको यहाँ पर जो आपने सॉन्ग डाउनलोड किए होंगे वो आपके सॉन्ग इस पर आपको मिल जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और उसके बाद में यहाँ पर भी कई ऑप्शन दिए हैं तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं, लेकिन आपको सॉन्ग यहीं पर मिल जाएंगे। जो आपको सॉन्ग सेलेक्ट करना है उस पर क्लिक कर दीजिए। आप उस सॉन्ग पर क्लिक कर दीजिए और जैसे कि मैंने क्लिक कर दिया है और आपको प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है और सॉन्ग को ऐड कर देना है। सॉन्ग को ऐड करने के बाद में आपको फिर से ऊपर साइड पर क्लिक कर देना है। आप सॉन्ग को सॉन्ग पर क्लिक करके आप उसको आगे पीछे भी खिसका सकते हैं। ये आप देख सकते हैं किस प्रकार से इसको इस पर टच करके थोड़ी देर टच करके फिर आपको इसको ऐसे ऐसे खिसका सकते हैं। जैसा आपको सिलेक्ट करना है आप वैसा सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब आपको यहाँ पर जा कर के साइड पर आना है और उसके बाद में आपको मैं थोड़ा सा स्टेटस सुना दूंगा किस प्रकार से स्टेटस मैंने बनाया है, ठीक है फ्रेंड्स।
रहमत कर, रहमत कर, थोड़ी सी रहमत कर।
अब इसके बाद में आपको इसको वीडियो को सेव करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आ गया है एक्सपोर्ट का ऑप्शन। जब आप एक्सपोर्ट कर देंगे तो आपका ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक्सपोर्टिंग होने लगा है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए आप डाउनलोड भी होने लगा है आपका स्टेटस। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिए।